दोस्तों ICC World Test championship के Points Table में काफी बड़ा उलटफेर देखने को मिल रहा है, जहां इंग्लैंड को पाकिस्तान ने हराया तो वहीं न्यूजीलैंड ने इंडिया को हरा करके Points Table में काफी बड़ा उलटफेर कर दिया। तो ऐसे में Points Table में कौन सी टीम कितने पॉइंट के साथ किस स्थान पर है और किस टीम के पास कितने चांसेस है फाइनल में क्वालिफाई करने के लिए, इस वीडियो में आपको सारी जानकारी जो है मिलने वाली। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल जो है ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं। ICC women's T twenty world cup 2024 के Points Table में जो टीम सबसे आखिरी यानी कि नौवें स्थान पर है वो है वेस्ट इंडीज, जो अब तक नौ मैच खेले और इन नौ मैचों में सिर्फ एक मैच में जीत दर्ज की है, छह मैचों में हार मिली है तो वहीं दो मैच इस टीम का ड्रॉ हुआ और इस टीम के पास टोटल 20 पॉइंट है। वहीं इस टीम के जो चांसेस है फाइनल में क्वालिफाई करने के 18.52% है, जबकि Points Table में आठवें स्थान पर है पाकिस्तान, जो इस टीम ने भी अब तक नौ मैच खेला है और इन नौ मैचों में से तीन मैच में जीत हासिल की है, छह मैचों में हार मिली है तो इस टीम के पास टोटल 28 पॉइंट है और इस टीम के जो चांसेस है फाइनल में क्वालिफाई करने के 25.93% है, जबकि Points Table में सातवें स्थान पर है बांग्लादेश, जो अब तक नौ मैच खेली है और इन नौ मैचों में से इस टीम ने भी तीन मैच में जीत हासिल की है, छह मैचों में हार मिली है और इस टीम के पास टोटल 33 पॉइंट है और इस टीम के जो चांसेस है फाइनल में क्वालिफाई करने के 30.56 है, जबकि Points Table में छठे स्थान पर है इंग्लैंड, जिन्होंने अब तक टोटल 18 मैच खेला है और इन 18 मैचों में से 9 मैच में जीत दर्ज की है, 8 मैचों में हार का सामना करना पड़ा तो ही एक मैच ड्रॉ हुआ। इंग्लैंड के पास टोटल 93 पॉइंट और इस टीम के जो चांसेस है फाइनल में क्वालिफाई करने के 43.06% है, जबकि Points Table में पांचवें स्थान पर है न्यूजीलैंड, जो अब तक 9 मैच खेली है और इन 9 मैचों में से 4 मैच में जीत दर्ज की है, 5 मैचों में हार का सामना करना पड़ा है। न्यूजीलैंड के पास टोटल 48 पॉइंट है, वहीं इस टीम को जो चांसेस है फाइनल में क्वालिफाई करने के 44.44% है। Points Table में चौथे स्थान पर है साउथ अफ्रीका, जो अब तक 7 मैच खेले और इन 7 मैचों में से 3 मैच में जीत दर्ज की है, 3 मैचों में हार मिली है, वहीं एक मैच इस टीम का ड्रॉ हुआ। साउथ अफ्रीका के पास टोटल 40 पॉइंट है, इस टीम के जो चांसेस है फाइनल में क्वालिफाई करने के 47.62% है, जबकि Points Table में तीसरे स्थान पर है श्रीलंका, जो अब तक 9 मैच खेली है और इन 9 मैचों में से 5 मैच में जीती है, 4 मैच में हार मिली है। श्रीलंका के पास टोटल 60 पॉइंट है, वहीं इस टीम के जो चांसेस है फाइनल में क्वालिफाई करने के 55.5 सिक्स परसेंट है, जबकि Points Table में दूसरे स्थान पर है ऑस्ट्रेलिया, जो अब तक 12 मैच खेली है और इन 12 मैचों में से 8 मैच में जीत दर्ज की है, तीन मैच में हार का सामना करना पड़ा, एक मैच इस टीम का ड्रॉ हुआ। ऑस्ट्रेलिया के पास टोटल 90 पॉइंट है, वहीं इस टीम के जो चांसेस है 62.5 परसेंट, जबकि ICC World Test championship के Points Table में सबसे पहले स्थान पर बनी हुई है इंडिया। इंडिया जो अब तक 12 मैच खेले और इन 12 मैचों में से 8 मैच में जीत दर्ज की है, तीन मैच में हार का सामना करना पड़ा, एक मैच ड्रॉ हुआ। इंडिया के पास टोटल अट्ठानवे पॉइंट है, जबकि इस टीम के जो चांसेस है फाइनल में क्वालिफाई करने के 68.06 परसेंट है। तो दोस्तों ये रहा ICC World Test championship का नया Points Table. तो आपको क्या लगता है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल मुकाबला किन दो टीमों के बीच खेला जाएगा? comment करके आप हमें जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.